हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में आप लोगों को जानकारी देने वाला हूं mahtari vandana yojana के बारे में। अगर आप लोगों को mahtari vandana yojana का लाभ चाहिए तो आप लोग इसके लिए पात्र हो या अपात्र हो, इसके लिए आप लोगों के पास में कौन-कौन सा दस्तावेज डॉक्यूमेंट होना चाहिए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने कमेंट करके पूछा है कि आखिरकार हम mahtari vandana yojana के लिए पात्र हैं या फिर अपात्र हैं, कैसे पता चलेगा हमारे पास में कौन-कौन सा दस्तावेज डॉक्यूमेंट होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स वीडियो में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूं। अगर आप लोग अभी तक चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि ऐसी योजना संबंधित जानकारी आप लोगों को मिल सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं, अगर आप लोगों को mahtari vandana yojana के बारे में डिटेल से जानकारी चाहिए, पूरा जानकारी चाहिए, तो आप लोगों को अपना गूगल ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर टाइप करना है फॉर्म कैसे डॉट कॉम। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को यहाँ पर टाइप कर देना है फॉर्म कैसे डॉट कॉम। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट का नाम आ चुका है, आप लोगों को एंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो ऑफिशियल वेबसाइट है ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा दोस्तों आप लोगों को नीचे आना पड़ेगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो और भी अन्य यहाँ पर योजना चलाया जा रहा है सरकार की ओर से छत्तीसगढ़ में। आप लोग अगर इसके बारे में भी जानकारी चाहिए तो आप लोग इस वेबसाइट के माध्यम से सभी योजनाओं के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि छत्तीसगढ़ में कौन-कौन सा योजना शुरू किया गया है और उसका अगर आप लोग फॉर्म भरना चाहते हो, उसका लाभ प्राप्त करना चाहते हो उस योजना का, तो इस वेबसाइट पर आकर उसके लिए आप लोग ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हो, फॉर्म भी भर सकते हो। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं mahtari vandana yojana के लिए कौन-कौन पात्र है, कौन-कौन अपात्र है। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर आ जाना है, आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो रीड मोर, यहाँ पर क्लिक कर देना है और आप लोगों के सामने दोबारा से नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों जो आप लोगों को जानना बहुत जरूरी है, दोस्तों आप लोग इस वेबसाइट के माध्यम से फॉर्म कैसे डॉट कॉम इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, इस वेबसाइट के माध्यम से आप लोग mahtari vandana yojana के बारे में डिटेल से जानकारी प्राप्त कर सकते हो। mahtari vandana yojana क्या है, mahtari vandana yojana शुरू क्यों किया गया है छत्तीसगढ़ में, इसके तहत आप लोगों को प्रति माह कितना रुपए दिया जाएगा, सालाना कितना रुपए दिया जाएगा, इस वेबसाइट पर दोस्तों आकर आप लोग डिटेल से जानकारी प्राप्त कर सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग mahtari vandana yojana के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो, पंजीयन करना चाहते हो, तो भी दोस्तों आप लोग इस वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पंजीयन कर सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं अभी आप लोगों को पात्र अपात्र के बारे में बताने वाला हूं कि कौन-कौन इस योजना के लिए पात्र है, कौन-कौन अपात्र है, कौन-कौन से दस्तावेज आप लोगों के पास में होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स वीडियो में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं, जो भी महिलाएं इस योजना का लाभ लेना चाहती हैं mahtari vandana yojana का, तो वो छत्तीसगढ़ की विवाहित महिलाएं होना चाहिए। इस बात का दोस्तों आप लोगों को ध्यान रखना है, छत्तीसगढ़ में रहने वाले निवासी होना चाहिए। इसके लिए दोस्तों आप लोगों के पास में आधार कार्ड, ration card, voter ID card, ये सभी दस्तावेज डॉक्यूमेंट होना चाहिए। और साथ ही साथ दोस्तों आप लोगों के पास में एक बैंक खाता होना चाहिए। जो बैंक खाता है वो Aadhaar link, NPCI DBT, Aadhaar seeding होना चाहिए, ताकि दोस्तों जो भी सरकार की ओर से जो योजना का पैसा है आप लोगों के बैंक खाता में सीधा डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफर किया जा सके। इस बात का दोस्तों आप लोगों को ध्यान रखना है। और साथ ही साथ आप लोगों के पास में एक मोबाइल नंबर होना चाहिए। अब दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी है। बहुत सारे ऐसे व्यूअर हैं जिन्होंने कमेंट करके पूछा है कि mahtari vandana yojana के लिए जो छत्तीसगढ़ में सरकारी नौकरी पर जो महिलाएं हैं जो काम करती हैं उनको इस योजना का लाभ मिलेगा या नहीं, एपीएल राशन कार्ड वालों को इस योजना का लाभ मिलेगा या नहीं, इस योजना का लाभ लेने के लिए निवास प्रमाण पत्र बनवाना है या नहीं, आय प्रमाण पत्र बनवाना है या नहीं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, इसके लिए दोस्तों सरकार की ओर से भी कोई भी आदेश जारी नहीं किया गया कि आप लोगों के पास निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, आय प्रमाण पत्र होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोगों के पास में आधार कार्ड, राशन कार्ड और एक बैंक खाता, ये दोस्तों ये बहुत ज्यादा जरूरी है। हर एक योजनाओं में ये सभी दस्तावेज डॉक्यूमेंट मांगा जाता है। तो अगर आप लोगों का जो आधार कार्ड में अगर नाम, डेट ऑफ बर्थ या कोई भी जानकारी गलत है तो अभी से ही आप लोग उसे सही करा लें। और अगर आप लोगों ने अभी तक बैंक खाता नहीं खुलवाया है तो आप लोग एक बैंक खाता खुलवा लें और उस बैंक खाता में एनपीसीआई डीबीटी आधार लिंक करा लें। इस बात का दोस्तों आप लोगों को ध्यान रखना है। तो दोस्तों आप लोगों के सवालों का जवाब आप लोगों को मिल चुका होगा कि mahtari vandana yojana के लिए कौन को पात्र है, कौन अपात्र है। दोस्तों छत्तीसगढ़ में रहने वाली विवाहित महिलाएं हैं वही इस योजना के लिए पात्र हैं, कोई दूसरे राज्य की जो महिलाएं हैं इस योजना के लिए पात्र नहीं है। मान लीजिए दोस्तों अगर आप लोग बिहार में, यूपी में, मध्य प्रदेश में रहते हो और आप लोग इस योजना के लिए आवेदन करना चाहते हो तो आप लोग इसके लिए पात्र नहीं हो। जो छत्तीसगढ़ में विवाहित महिलाएं उन्हें ही इस योजना का लाभ मिलेगा। और दोस्तों अगर आप लोगों के पास में और भी कोई योजना संबंधित सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आप लोगों के सभी सवालों का जवाब दे दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।